हेलो फ्रेंड राधी राधी आपका मेरे सैनल पर बहुत बहुत स्वागत है देखे चार नंबर के गुपाल जी के लिए जूते बनाये है छोटे-छोटे से यह देखे कितने प्यारी लग रहे हैं आप देख पा रहे होँगे इनको मैं देखे आपको पहना के दिखा देती आप कभी कहें कि नहीं आएंगी नहीं देखिए चार नंबर जी कितने प्यारी जूते हैं इन्हें आपको पहना के दिखाती हूं देखें मेरे जूते बनाए हैं यह देखें चलिए दूसरी पैर में डालते हैं यह देखिए, देख पा रहे होंगे आप, मैंने अपनी गॉपाल जी के चांड नंबर के जूती है, इस तरीके से पहना दिये, इनको बनाना बहुत ही आसान है, बहुत सिंपल तरीके से, मैंने उस लायो की साहिता से बनाई है, देखिए, चांड नंबर के गॉपाल जी के जूते, इनको सलाईयो की साहिता से, मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाए है, बनाना बहुत ही जी है, इनको, देखिए, देखिए, मैंने अपने गॉपाल जी को जूते भी पहना दिया, देखिए, कितने आसान है, इनको बनाना भी और पहना भी, ठंड के जैसे, चांड नंबर के गॉपाल जी के जूते, ओताराम से बन गई है, चलिए, इनको बनाना शुरू करते हैं, किस तरीके से मैंने चलिए, वीडियो स्टाट करते हैं, चलिए, बड़े चार नंबर के गॉपाल जी के जूरू आप बनाना शुरू करते हैं, इस सलाई में देखिए, मैंने 17 फंदे ले लिए हैं, 17 फंदे लिए, दो, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बार तेरा, पंदरा, सोला, सतरा, इसमें मैंने 17 फंदे ले लिए, अब हम चार नंबर के गॉपाल जी के पैरो के चूते बना रहे हैं, चलिए, स्टार्ट करते हैं, इसको बनाना, पहली सलाई जो है हम, इसमें, सिंपल तरीके से, अपनी साइड में सलाई करके, ये सलाईों से बहुत आसान है, सो शिप सलाईों की साइड है, बनाएगे तो बहृत जल्दी बनती है, देखे इसको लिए, पहली सलाई इस तरीके से आपनी से इस तरीके से बनाएगे, पूरी सलाई हम इसी तरीके से इस कम्प्लीट परेंगे, इसको पूरी सलाई को इसी तरीके से जिन बेनों को सलाईयों से बनाना बहुत ज्यादा आसान है बहुत जल्दी बनती है सलाईयों से जूते पैरों के यह मैं चार नंबर के गुपाल जी के बनाके बता रहे हूं आपको चोड़ा पंदरा सोला यह हो गया सत्रा यह देखे इसको हमने यह कंप चलाई जो है कंपलीट कर लिए अब हमने इसको करना क्या है अब इधर की साइब से भी हम इसको एक बर हो और इसी तरीके से बनाएंगे अब इसमें हमने गटाना सुरू करेंगे पहले एक सलाई इसी सलाई हम घटाना सुरू कर देंगे दो सलाई हमने एक तो सिंपल कर लिए दूसी सलाई भी हम इसी तरीके से करेंगे पर इसमें घटाना सुरू कर देंगे दो पी चार पांच छे पर ये आठ देखेए आठ हो गएं दो चार छे और यह आठ आठ फंदे हो दोनी को साच कर देंगे हम यह तीन फंदो को हम इस तरीके हा और एत दो ऊरित तीन है वो श्यर शार सिंख इधर साथ रखेंगे दो चार छे साथ होगे एक आठवा इधर का आठवा इधर का बीच का नौबा तो इन तीन फंदो को हम लेंगे आठ ये और ये इन तीन फंदो को हमने जो है इस तरीके से उतार लिया है अब हमने करना क्या है अब हम बीच का बाद का फंदा जो है इसको पीछे वाला फंदा पहले लेंगे इस तरीके से और इन दो फंदे जो आगे जो दो फंदे उतरे हैं इनको इस सलाई में हम इस तरीके से भर लेंगे यह देखे आप इसको हमने क्या करना है इसको इसमें लेना है और इसको इस तरीके से इसमें डाल देना है अब ये धागे को हमने इधर की साइड लेके इन तीनों फंदों को घटा देना है एक साथ तीनों फंदों को एक साथ घटाना है एक दो और ये तीन तीनों फंदों को हमने एक साइड ऐसे घटा देना है अब देखे इधर कितने फंदे बचे दो चार छे साथ साथ इदर होगे और साथ इधर वचे ये फंदे हमने इसका इसको ऐसे लेंगे और इन फंदों को हम बना लेंगे ऐसे अपनी साइड करके इस तरीके से बनाएंगे ये दो सलाई हमने इस तरीके से किया ये पैर को tat हम इस तरीके से पूरी शलाई को हम इसी तरीके से उतार लेंगे इसको बहुत आसान है ज्यादा मुश्किल भी नहीं सिफ छेशा सलाईय में कम्प्लीट हो जाती है यह हो गया पूरी शलाई हमने इस तरीके से कम्प्लीट कर लिया यह देख पारे होंगे बीच का फंदा जो है यह है पंजा जो होता है न आग अग अधर से ऐसे बनता जाएगा अब दो सलाई जो हमने इस तरीके से किती है अब इसको हम सीधी तरीके से करेंगे यह नीचे सलाई में आ जाता तो इसको हम जो है अब इसको इस तरीके से बनाएंगे ऐसे करके इसको इधर की तरफ आगी की तरफ करके सलाई को ऐसे बीनेंगे इसको एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये हो गया, छे, ये छे फंदे हमने बना लिए हैं, देखें, दो, चार और छे, छे फंदे बना लिए हैं, अब ये बीच का फंदा है, अब इसको हम क्या करेंगे, एक इधर का लेंगे, एक इधर का लेंगे, अब इन तीन फंदों को जो है वह गटाएंगे इसको पहले यह सिलाइने हैं इस तरीके से टीनों को हमने ले लिया इस तरीके इस तीना को एक साथ तरीके बह रेंगे एस तरीके का पाले का फंद लेंगे यह देखे, इसको हम पहले ले लेंगे, आगे कि तरफ इसको निकालते हुए इस तरीके से यह जो दो फंदे हैं, इनको हम ऐसे भर लेंगे, अब इस तरीके से करेंगे, यह स्वेटर गला आगे का बनाते हैं, उसी तरीके से हम इसको घटाएंगे, गला भी आगे का स्वेटर बनाते हैं बहुत इसी तरीके से घटता है अब इन तीन फंदों को जो हम घटा देंगे यह देखे तीनों फंदों को इस तरीके से हमने घटा दिया अब इसको हम यह देखे तीन फंदों बटाया था इस तरी घट गया अब यह छे फंदे बचे इनको भी हम इसी तरीके से इनको बना लेंगे एक दो तीन चार पांच और यह देखे छे इस तरीके से बनेगी अब पीछे के से लाई हम जो है सिंपल तरीके से अपनी साइड करके इसको सिंपल तरीके से ऐसे लेंगे पीछे की सलाई इस तरीके से पूरी हम उतार लेंगे इसको पीछे की सलाई बिलकुल इस तरीके से हम इसको पूरी सलाई को इस तरीके से कंपलीट कर देंगे अब यह कितनी रहे गे हैं, दो, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, गारा, अब यह देखो, सतरा में से तेरा फंदी रहे हैं, एक एक बीच में घटता जा रहा है, यह देखे, इस तरीके से रहे गे, अब इसमें हमने कितने फंदी रखने हैं, पांच- पांच इधर रह जाएंगे, तो अब इसको फिर से ऐसी करना है, जैसी किया था, जैसी घटा था, ऐसी इसको फिर से घटाना है, एक, दो, तीन, चार, और यह पांच, यह पांच फंदे हो गए, देखे, अब इन तीन फंदों को फिर से इसी तरीके से घटा देना, तीनों क प्रफंद लिया इस तरीके से हुआ है कि तीनों फंदि एक साथ घटिए फिर देखिये जो है इस तरीके से हमने घटा दिया है अब यह पाँछ पंदिर आगए इनको इसी ने सो बनाएंगे ये देखे, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, ये देखे, इस तरीके से बन गए, अब हम इन सब फंदों को घटाना शुरू कर देंगे, ये चार नमबर के गोपाल जी की, तो सिर्फ इसमें हमने किया है, पांच-छी सलाई हाथ, फिर आया है, पांच-छी सलाई हो में जो लएकर करनी है, इसमें लिगया है, फिर इसमें डालेगे, फिर घट इसको, इस तरीके से हमने पूरे complete कर देना है यह देखिए यह देखिए इस तरीके से पूरे complete हो गई घट गई है अब इसको हम यहां से कट कर देंगे यह देखिए इस तरीके से हो गई अब हम इसको जो है सील्आई में लगा देनी है देखके आपके इसको सीधा करें यह कि यह सीधा करके जो चोटी सी गुपाल ची की जो चार नमर की गुपाल ची की जो है सोक्स तयार हो गई अधर से यह देखिए इस तरीकी की एक है और एक यह आपको कैसी लगी देखिए यह गोपाल जी की जो है जोते तयार होगे छोटे से आपको इस वीडियो कैसी लगी प्लीज ये वीडियो को लाइक करें और कमंट करके जरूर बताएं आपको जुराबी कैसी लगें जोते छोटे से चार नंबर के ये आप ये चार नंबर के मैंने 17 दाले हैं यह आप 5-6 नंबर के बना रहें तो आप उसमें 21 जरूर लें 21 भीस नहीं 21 जरूर लें और उससे भी बहुत अच्छी जुराबे बनेंगे देखें